गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग के साढ़े सात बज रहे हैं और यहाँ पर तालाब में बिटिया रानी, जो ये रहर का पेड़ होता है फ्रेंड्स, उसी का लकड़ी है, इसी को भिगा रही हैं अच्छे से। तो पानी तो उतना नहीं है तालाब में, थोड़ा थोड़ा ही पानी है। तो फिर हमने कहा कि जैसे कि छोटा छोटा सा इसका गट्ठर बनाकर और इसके तालाब के जो पानी है इसी में दबा दो ताकि ये अच्छे से फूल जाए, क्योंकि उस साइड से जब सूरज उगता है फ्रेंड्स तो सीधे छप्पड़ के अंदर धूप जाता है, तो थोड़ा सा छाया वहाँ हो जाए, इसी से हम उसमें टाटी बनाएंगे। तो बस इसी के लिए हमने कहा इसको तालाब में जो पानी है इसी में दबा दो, फूल जाएगा अच्छे से। दो दिन में, दो दिन तक फूलते रहेगा। इसके बाद से जो टाटी है छोटा सा एक बनाकर लगा देंगे तो धूप सीधे नहीं जाएगा छप्पड़ के अंदर। तो आप सभी को हम थोड़ा सा जूम करके भी दिखा दे रहे हैं कितना पानी है। और पहले भी इसी जगह से मिट्टी निकाले थे तो हम दिखाए भी हैं, बहुत थोड़ा सा ही पानी है। तो बस अब यहाँ पर जा चुकी हैं बिटिया रानी, तो इसी को लेकर अब इस इसको अच्छे से पैरों से दबाती जा रही हैं, लेकिन पानी में उतने अच्छे से बैठ नहीं पा रहा है, क्योंकि ये जो रहर वाला जो लकड़ी होता है फ्रेंड्स काफ़ी मजबूत भी होता है। और यहाँ इसको दबाने के बाद बस ये अपना नहाने के लिए चली जाएंगी और हम लग जाएंगे अपने दूसरे कामों में। मॉर्निंग का जो भी झाड़ू वाड़ू का काम होता है फ्रेंड्स वो सभी हो चुका है और सासू माँ भी आ गई हैं, तो फिर पीछे का झाड़ू का काम नहीं हुआ था फ्रेंड्स। तो पीछे का जो भी होता है बच्चे अच्छे का काम झाड़ू का, तो कभी-कभी जब मॉर्निंग के टाइम आ जाती हैं सासू माँ तो वो अगर काम रुका रहता है फ्रेंड्स तो वो ही कर लेती हैं। और आज हम नहीं किए हैं पीछे का झाड़ू का काम, वही की हैं, क्योंकि अभी जो पैर है कभी-कभी बहुत ज़्यादा मॉर्निंग में दर्द करने लगता है, तो उठने में मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत भी होता है। तो आज थोड़ा सा हमें लेट भी हो गया था, तो उठे तो हम जो मेन गेट के सामने का झाड़ू का काम कर दिए। इसके बाद बैठे थे, तो बैठने के बाद फिर माताजी आ गई, तो वो अपना पीछे का जो भी है गोबर हटाने का काम, बच्चा को हटाने का काम, ये इन सभी कामों को माताजी ने ही कर लिया। और बिटिया रानी अपना लेकर चली गई हैं तालाब में इसको भिगाने के लिए। तो हमने आप सभी को जूम करके भी दिखा दिया।
लेकिन अब यहाँ से हम अपने काम में शुरू होंगे, क्योंकि जैसे ही चाय पीने के साथ ही हमने दवा ले लिया था, जो भी दवा हम अपने पैरों का भी कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है पहले से काफ़ी ज़्यादा आराम है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा दर्द होने लगते हैं मॉर्निंग में उठने के बाद, तलवे एकदम बहुत ज़्यादा दर्द करते हैं, तो बिल्कुल चलने का ही मन नहीं होता है। तो आज ऐसा ही हो गया था फिर तो। लेकिन अभी जब हम अपने ब्लॉग का शुरुआत कर रहे हैं फ्रेंड्स साढ़े सात बजे से, तो मुझे आराम है, क्योंकि दवा जब ले लिया हमने उसके ठीक पंद्रह बीस मिनट के बाद हमें थोड़ा सा आराम महसूस होने लगा, तो फिर हम अपने काम में लग गए और ब्लॉग का शुरुआत भी कर दिया हमने। और यहाँ पर जो कपड़े वगैरह धुले हैं, हवा काफ़ी तेज़ सा चल रहा है, उसको भी हटाना है, क्योंकि कपड़े सारे सूख गए हैं, कल उतार नहीं पाए थे कपड़ों को, तो कोई आ गया था, शाम का टाइम था, तो बस उसी में लग गए। और जो कपड़े धुलने के लिए शाम को ही रखे थे टब में, वो भी पड़ा है। तो मॉर्निंग का यही काम होता है फ्रेंड्स कि सबसे पहले सनी के पापा जो भी फ्रेश व्रेश हो जाते हैं, इनके बाद उनका जो ब्रश का काम है ये कर लेते हैं। तुरंत से हम इनको नहवाना जो होता है तो नहवाने का काम कर लेते हैं, या जैसे बच्चे ही अगर फ्री होते हैं तो वही कर लेते हैं। और ऐसा नहीं है कि मैं ही जैसे नहवाऊं और या जो भी है इन सभी कामों को बच्चे भी कर लेते हैं। लेकिन अभी थोड़ा सा जैसे सौरभ भी अभी सोया है, वो भी अभी उठ जाएगा, क्योंकि थोड़ा लेट हो गया है उसको भी उठने में। कभी-कभी क्या होता है कि रात में भी बच्चों को लेट हो जाता है सोने में, तो फिर मॉर्निंग में भी लेट हो ही जाता है उठने में। और अभी सृष्टि चली जाएगी दादी के यहाँ गांव के घर पे, तो बस हमने कहा कि बच्चे तो अभी इधर उधर हैं, तो मैं ही अपना जो ये काम है इसको करने के बाद थोड़ा सा फ्री हो जाएंगे, ये अपना नाश्ता और दवा वगैरह लेंगे आराम से, और हम अपना काम करते रहेंगे। तो बस इनको नहवाने में लग गए हैं। और गर्मी का सीज़न है फ्रेंड्स, वो ऐसे क्या है कि कभी ठंड में जैसे कभी-कभी क्या होता है कि बिना साबुन के भी नहा लेते हैं, लेकिन गर्मी का सीज़न है, बिना साबुन वगैरह लगाए फिर अच्छे से महसूस ही नहीं होता है कि नहाए हैं, तो फिर इसीलिए। और ऐसे नहाना होता है तो खुद ही नहा लेते हैं, और अच्छे से साबुन वगैरह नहा लगाकर फिर इनको नहवा दिया जाता है, तो फिर इन, इनको भी थोड़ा सा जैसे सही रहता है। और इसके बाद से फिर कभी-कभी तो शाम को भी नहाने के लिए ज़िद करते हैं, तो शाम का जो नहाने का काम होता है फ्रेंड्स, बस ऐसे ही साबुन वगैरह नहीं, थोड़ा सा पाइप लेकर अपने खुद से ही नहा लेते हैं। लेकिन मॉर्निंग का जो नहाने वाला काम है वो मैं खुद कर देती हूँ या बच्चे ही कर देते हैं, क्योंकि जब सेहत इंसान का ख़राब हो जाता है फ्रेंड्स, तो जो भी है फैमिली को सभी को ही ध्यान देना चाहिए। तो अभी जब से इनका सेहत ख़राब हो चुका है थोड़ा सा, तो बस नहवाने धुलाने का जो भी काम है बच्चे भी कर लेते हैं, मैं भी कर लेती हूँ। ऐसे करके इनका मॉर्निंग का जो काम है नहा ये सब जब हो जाता है तो फिर इसके बाद से शाम को गर्मी जब लगता है, तो क्योंकि दवा की गर्मी भी होती है, जब दवा हमेशा दोनों टाइम दवा लेना, सुई वगैरह जो भी इनका चल रहा है इलाज, तो उससे भी इनको गर्मी सा महसूस होता रहता है। तो शाम को भी जिद होता है इनका नहाने का, तो बस पाइप से ही बिना साबुन के ही खुद से ही नहा लेते हैं, लेकिन जो मॉर्निंग में नहवाने का काम होता है वो साबुन वगैरह अच्छे से शैम्पू वगैरह करके ही नहाते हैं। तो फिर इसीलिए बच्चे करते हैं तो ठीक है, बच्चे अगर बिजी हैं तो मैं ही कर देती हूँ। इसके बाद से अपने सभी कामों में लगती हूँ। तो यहाँ पर अभी सर में और हर जगह साबुन हमने मसाज कर दिया है, लेकिन अभी पैर में नहीं किया है, तो पैर में भी अच्छे से साबुन लगाकर मसाज कर देते हैं। इसके बाद से फिर इनको नहवाने के बाद लगेंगे अपने थोड़ा सा जो हम यहाँ पर मिट्टी का छपाई किए हैं फ्रेंड्स, तो उसको भी हमें जैसे थोड़ा सा पुताई करके सही करना है, क्योंकि जब धूप इतना तेज़ है और पीछे नी, पीछे का जो नीचे का फर्श है उस पर मिट्टी का छपाई किए हैं तो उसका हम लिपाई कर देंगे अच्छे से तो सही हो जाएगा। तो इतना मिट्टी जो बाल्टी में डाले हुए थे ये मिट्टी ले लेते हैं फ्रेंड्स, और पुताई करना है हमें, बहुत ज़्यादा गाढ़ी मिट्टी नहीं चाहिए क्योंकि वैसे ही मिट्टी का छपाई हुआ है और गाढ़ी मिट्टी रहेगा तो फिर क्रैक पड़ने लगेगा। तो पतले घोल हमें बनाना है मिट्टी का और उसी से हमें करना है पुताई। तो ये वही मिट्टी है जो तालाब से लाए थे, कल के ब्लॉग में भी दिखाया था हमने, भिगाया हुआ था तो उतना बचा था जो फूल नहीं पाया था तो बाल्टी में भर दिए थे। तो ये वही वाली मिट्टी है, इसको अच्छे से घोल लेते हैं और फिर इसकी इसमें थोड़ा सा और पानी मिलाएंगे तो घोल हमारा अच्छे से तैयार हो जाएगा। ज़्यादा गाढ़ा घोल नहीं चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला ही चाहिए। तो इसको हाथों से मसल कर पहले इसको हम अच्छे से मसल लेंगे, इसके बाद से इसका घोल बनाएंगे। और जो भी कंकड़ वगैरह थे बीन कर हमने निकाल लिया, अभी का कंकड़ छूट गए हैं फ्रेंड्स। तो जहाँ थोड़ा सा मुझे दिख रहा था कि यहाँ पर पानी लग सकता है तो इसको हम हाथों से अच्छे से आ, मिट्टी भर के इसमें बैठा दे रहे हैं। इसके बाद से पुताई करते जाएंगे। और जो भी इसके उस साइड से हटकर जगह है फ्रेंड्स, तो वो जगह भी उसमें भी मिट्टी का छपाई करना है, क्योंकि वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा जैसे पानी थोड़ा से भी गिरता है तो जहाँ ऊंच है वहाँ तो नहीं, जहाँ थोड़ा खाल है वहाँ पानी लग जाता है। तो बारिश में ऐसा कुछ दिक्कत ना हो, सभी जगह एकदम फर्श क्लीन हो, बराबर सा हो, तो ऐसा ही यहाँ पर करना है। और इसीलिए हमें कमेंट भी आ रहे हैं फ्रेंड्स कि हम जैसे रसोई, नई रसोई घर के लिए, तो उसका भी हम अभी जल्दी ही शुरुआत करने वाले हैं। लेकिन ये बस अब यहाँ का पीछे का जो पीछे जगह नीचे का क्लीन करने का काम है ख़त्म ही हो चुका है, थोड़ा सा और रह गया है, उसको कर लेंगे इसके बाद से, क्योंकि अभी पीछे के ही काम में हाथ लगाए हैं। तो पहले ये इधर का जो भी क्लीन करने का नीचे का जगह है उसको हम कर लें, इसके बाद से हम जो भी है जैसे नए काम की शुरुआत करेंगे, नहीं तो फिर ये काम रह जाएगा तो फिर हो नहीं पाएगा जल्दी। तो अभी यहाँ पर आज हम इसी ऐसे ही पुताई करते जा रहे हैं और काफ़ी सारी जैसे ढेर सारी मिट्टी और इसमें गोबर मिक्स मिक्स करके और इस जगह को हम अच्छे से लेप करेंगे ताकि ये जगह एकदम से जैसे अभी दिख रहा होगा आप आप सभी को कैमरे में जैसे उखड़ा उखड़ा सा कहीं कहीं मिट्टी दिख रहा है पुताई के बाद भी तो वो चीज़ ना दिखे, अच्छे से एकदम चिकना सा हो जाए, ऐसा लगे। तो बस ऐसे ही इसके बाद से फिर हमारा जस्ट वही काम शुरू होगा, नए रसोई की तैयारी। तो बस अब यहाँ पर हम थोड़ा सा दूब यहाँ पर निकला था तो उसको हटाकर और मिट्टी यहाँ भराई कर दे रहे हैं। थोड़ा सा खाल जैसे दिख रहा था तो ऐसे भी करते जा रहे हैं कहीं कहीं जहाँ मिट्टी का ज़रूरत है वहाँ तो थोड़ा सा मिट्टी डालकर और हाथों से बैठा दे रहे हैं ताकि जगह हो जाए चिकना। और अभी ये जगह उस तरीके का नहीं हो पाया है जैसे हमें चाहिए, बराबर तो हो गया है लेकिन चिकना नहीं हुआ है क्योंकि अभी इस पर मिट्टी का छपाई किए हैं हम, जैसे पिछले ब्लॉग में आप सभी को शेयर किए थे। तो देख सकते हैं मिट्टी में जहाँ बैठे हैं काफ़ी सारा क्रेक है। तो मिट्टी का छपाई जब हो जाता है तो ऐसे क्रेक पड़ ही जाते हैं, मोटे लेयर में मिट्टी का छपाई किए थे। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारा जैसे कि कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, ऑटोमेटिक ही कैमरा बंद हो जाता है अगर हमारा गैलरी भर जाए तो, तो थोड़ा सा कभी-कभी ध्यान देना पड़ता है। तो अब यहाँ हम इधर हो जाएगा, इसके बाद से इस, इसके साइड वाला जगह भी ठीक करेंगे। तो आप सभी वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स, छोटा सा ही ब्लॉग है, फुल सपोर्ट कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसे village blog देखने के लिए, और घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। और हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा फ्रेंड्स तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा। तो आप सभी के सपोर्ट से हमारा हौसला बढ़ते रहे फ्रेंड्स। आप सभी का कमेंट भी बहुत ही प्यारा प्यारा सा होता है। तो इस समय बहुत ज़्यादा जैसे कि देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, हालत बहुत ख़राब है क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ जा रहा है। और हमें कभी-कभी क्या है कि जैसे कोई कोई जो जो हमारे चैनल पे नए आते हैं, नया कमेंट आता है, शायद हमारे वीडियो को देखते हैं पर कमेंट उनका बराबर शो नहीं होता है। तो उनका कमेंट आया था कि आप जैसे इन्हीं सब जगह पे ज़्यादा लिपाई पुताई करते हो और इस मिट्टी को अब बदल दीजिए, दूसरी मिट्टी से पुताई का काम करिए। लेकिन हमें ये मिट्टी बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स। और आप सभी बताइएगा आप सभी को कैसा ये मिट्टी लगता है, क्या हमें इस मिट्टी को चेंज करके अभी जैसे कि अभी के टाइम पे ब्लैक मिट्टी और, और काफ़ी सारी जैसे वाइट मिट्टी सादी सादी सी जो होती है, बहुत सारी मिट्टी मिलेंगी, तो क्या इस मिट्टी को हम बदल कर उस मिट्टी का अब शुरुआत कर दें या इसी मिट्टी से अपने सारे काम को करें जो भी हम नए काम की शुरुआत करने वाले हैं, जैसे नई रसोई हो गया और भी जो भी काम है सभी का।
आप सभी कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि आप सभी के कमेंट से हमारा हौसला बढ़ता है फ्रेंड्स और एक अलग से ही एनर्जी मिलता है। अगर ना जैसे कि थोड़ा सा हिम्मत ना हो फिर भी थोड़ा बहुत हिम्मत कर लेते हैं कि हमें इतना काम आज करना था तो करना ही है और कंटिन्यू अपने काम पे बने रहते हैं फ्रेंड्स। जैसे कि आज हमारा ब्लॉग थोड़ा छोटा है और मिट्टी का काम भी आप सभी को हम कम ही दिखा रहे हैं, कल भी कम दिखाए थे क्योंकि थोड़ा सा जैसे कभी-कभी क्या होता है काम करते करते सेहत भी थोड़ा सा कभी-कभी गड़बड़ हो जाता है। तो बस ऐसे ही धूप इतना तेज़ हो रहा है, गर्मी इतना तेज़ है फ्रेंड्स, और लेकिन पीछे का काम करने में खलता नहीं है। धूप तो लगता है लेकिन खलता इसलिए नहीं है कि हवा भी काफ़ी खूबसूरत सा चलता रहता है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहीं पर बैठाए थे हम कुर्सी पर सनी के पापा को, तो पानी यहाँ से सीधे जहाँ खाल पड़ता है उधर चला जाता है। तो बस इसको भी ठीक कर दे रहे हैं ताकि सूखने के बाद सभी क्लीन हो जाए, अच्छा सा दिखने लगे। तो बस वो सभी काम है, हमें तो करना ही पड़ेगा फ्रेंड्स का। जैसे कि क्या है कि जब उधर ज़्यादा बैठना उठना होता, होता था तो फिर उधर ही सनी के पापा नहाते थे, तो उस उन, उन्हीं के लिए हम एक छोटा सा मोरी जैसा बनाए थे खुद के ही मेहनत से। और फिर इसके बाद से जब पीछे ज़्यादा उठना बैठना हो गया है तो पीछे ही इनको भी नहलवा देते हैं और काफ़ी अच्छा सा खूबसूरत सा प्यारा प्यारा सा हवा चलता है। नहा कर अपना ताज़ा ताज़ा सा जो आसमान का खुला खुला हवा होता है फ्रेंड्स, उसका बात ही कुछ अलग होता है। अपना छप्पड़ के अंदर बैठते हैं, खा जो भी है नाश्ता वास्ता करने के बाद दवा भी खा लेते हैं और आराम करते हैं। पूरी दोपहर भर इधर ही रहना होता है। और जैसे ही शाम होता है फिर कालीन के जो कारीगर लोग हैं उनका हिसाब भी करना होता है, तो फिर उधर जाते हैं उनका हिसाब करते हैं। जैसे कि बहुत ऐसे कारीगर हैं जिनको रोज़ हिसाब चाहिए, जैसे रोज़ जितना काम करते हैं उतना ही पैसा, उतना पैसा लेते हैं। और बहुत ऐसे जो कारीगर हैं जिन्हें जैसे मंथ में जो होता है सैलरी उनका, तो मंथ के हिसाब से अपना सैलरी लेते हैं। तो ऐसे करके सभी का हिसाब किताब करते हैं शाम को। कैसा लगा आज का ब्लॉग फ्रेंड्स कमेंट में आप सभी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप सभी के कमेंट से हमारा हौसला बढ़ता है। बहुत ही प्यारे प्यारे हमें हमारी सारी बहनें हमें कमेंट भी करती हैं, बहुत अच्छा लगता है, मन को सुकून मिलता है। और आज का वीडियो फ्रेंड्स वॉइस ओवर पे ही रहेगा और यहीं पर हम अपने वीडियो का एंड करेंगे और आप सभी से मिलेंगे फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। और देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पर अभी मिट्टी का काम करना है, तो इस काम को छोड़कर फ्रेंड्स अभी दूसरे काम में लग जाएंगे तो ये काम हमारा पड़ा रह जाएगा। तो फर्श का जो भी क्लीन करने का काम है इसको हम पहले निपटा देते हैं, इसके बाद से नई रसोई की शुरुआत करें।